तो guys आज की वीडियो में हम देखेंगे कि अगर आपको property tax की payment करनी है वो भी हरियाना state के लिए तो आप कैसे कर सकते हो काफी easy process है तो बिना time waste के चले बढ़ते हैं वीडियो की तरह तो guys सबसे पहले आपको अपने mobile या desktop पे google.com को open कर लेना यहाँ पर search करना है property tax हरियाना यहा आप अच्छो के हरियाना की government website पे तो यहाँ पर मैं language change कर लेता हूं English में तो यहाँ पर काफी सारे options है तो आपको क्या करना है simply यहाँ पर mobile number डालना है या email id जालना है जिससे आपका जो property है वो registered है तो यहाँ पर मैं अपना mobile number डाल देता हूं और उसके बाद आपको यहाँ पर send OTP पर click करना है तो आपको एक OTP receive होगी आपके number पर तो यहाँ पर आपको enter कर देना है और उसके बाद verify OTP and submit पर click कर देना तो अब यहाँ आप login हो चुके हो यहाँ पर तो अभी मैं सबसे पहले यहाँ पर language को change कर देता हूं English में तो इस वाले page पर आपकी जो भी property उसस आपको click कर देना है और उसके बाद यहाँ पर आपको अपना property ID number डालना है तो यहाँ पर मैं simply अपना property ID number डाल देता हूं अगर आपको अपने property की property ID नहीं पता है तो कैसे आप उससे find out कर सकते हो उससे लेटर भी वीडियो आपको मेरी चैनल पर मिल जाएगी यहाँ आई ब property tax पर click कर देना है तो यहाँ पर आपको इस particular property की सारी details दिख जाएगी like क्या due है कितना आपको pay करना है जैसे कि आप देख सकते हो आपको पूरा यहाँ पर दिख जाएगा सारा details like अभी मुझे pay करना है 138.92 रुपीज तो यहाँ simply मैं नीचे scroll down करूँगा तो यहाँ pay online का option आपको दिख जाएगा तो simply इस पर आपको click कर देना है और उसके बाद जो आपका registered number है वहाँ पर आपको एक OTP receive होगी तो वो OTP यहाँ पर डाल देना और उसके बाद verify OTP and submit पर click कर देना तो उसके बाद आप payment वाले page पर redirect हो जाओगे तो यहाँ पर मैं अपनी payment को complete कर लेत हूँ a few moments later and आपने जो payment की उसकी पूरी receipt आपको यहाँ पर मिल जाएगी तो अच्छा है कि आप इसे download करके रख ले तो download के लिए आपको print पे click करना है और यहाँ पे save as PDF select करके यह simply यहाँ पे save पे click कर देना and इसे अपने desktop या mobile पे आप save करके रख सकते हो तो guys इतना ही था इस वीडियो में and I hope यह वीडियो आपके लिए काफी useful होगी still अगर आपको कोई भी doubt है या इससे later आपको कोई और issue आ रहे है तो आप comment section में पूछ लेना उसके ओपर भी वीडियो आ जाएगी and channel पे नहीं हो तो channel को subscribe कर लेना मिलता हो अगले वीडियो में तब तक के लिए goodbye